हेलो नमस्कार दोस्तों, देखिए काफ़ी सारी वीडियोस मैं आपके लिए freight forwarding से रिलेटेड डॉक्यूमेंटेशन कैसे होता है सभी शिपिंग लाइन से और किस तरीके से हम लोग step by step documents work करते हैं। तो इस वीडियो में आपको मैं बताऊंगा। देखिए वैसे तो मैं सभी शिपिंग लाइन के अलग अलग वीडियोस, अलग अलग रेट्स के लिए अलग अलग जो शिपिंग इंस्ट्रक्शन है उसका डॉक्यूमेंटेशन है वो सभी के लिए मैं अलग अलग वीडियो बना चुका हूँ। लेकिन आपको इस वीडियो में आपको एक चीज मैं आपको बताने वाला हूँ कि आप कोई सी भी शिपिंग लाइन हो, कोई भी शिपिंग लाइन हो, चाहे एनबीओसी शिपिंग लाइन हो, चाहे एमएलओ शिपिंग लाइन, कोई सी भी शिपिंग लाइन हो, लेकिन उसका जो वर्क है, डॉक्यूमेंटेशन वर्क है, वो सारा कुछ आपको इस वीडियो में आपको समझ आ जाएगा कि किस तरीके से हम लोग डॉक्यूमेंटेशन वर्क करते हैं। चाहे कोई सी भी शिपिंग लाइन आ जाए, हम लोगों को ये नहीं देखना है कि एमएलओ शिपिंग लाइन है या फिर मतलब शिपिंग लाइन अगर आप देखेंगे एनबीओसी शिपिंग लाइन हजारों शिपिंग लाइन है, ठीक है, और जो एमएलओ शिपिंग लाइन है वो दस से पंद्रह शिपिंग लाइन है, ठीक है। तो उससे रिलेटेड आप मैं आपको इस वीडियो में आपको बताऊंगा कि कोई भी शिपिंग लाइन आज आपको वर्क कैसे करना है। उनका क्या है, डॉक्यूमेंटेशन जो वर्क होता है वो सबका सेम होता है, लेकिन कुछ चेंजेस होते हैं जिसमें आपको इस वीडियो में आपको क्लियर करूंगा। तो वीडियो में आगे बढ़ने से पहले मैं आपको बता देना चाहता हूं, अगर आप चैनल पर नए हैं चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए ताकि हमारे नई नई वीडियो के अपडेट्स आपको सबसे पहले मिल पाए। साथ में अभी तक आपने ऑनलाइन जो कोर्सेज हम लोग एवरी मंथ करते हैं वो अगर आपने ज्वाइन नहीं किया तो उसके लिए जल्दी से जल्दी आप रजिस्ट्रेशन करवा लीजिए। नेक्स्ट संडे से जो classes है वो ऑनलाइन होने स्टार्ट होने वाली हैं, तो जल्दी जल्दी आप रजिस्ट्रेशन कर लीजिए ताकि आप दिसंबर वाला बैच आप ज्वाइन कर पाए। क्योंकि नवंबर में हम लोग बैच नहीं किया था क्योंकि फेस्टिवल वगैरह थे, तो हम लोगों ने जो नवंबर का बैच हमने आगे पोस्टपोन करके हम लोग दिसंबर में ले रहे हैं। तो आपने अभी तक ज्वाइन नहीं किया तो डेस्कटॉप पे जो नंबर देख रहे हैं उस पर आप कॉल करके सारा कुछ डिटेल आप ले सकते हैं। मेरा पर्सनल नंबर है तो आपको बेझिझक आपको कॉल कर लेना है और जो भी डॉक्यूमेंटेशन वर्क उसके अंदर हम लोग कवर करेंगे सारा कुछ आपको आगे काम आएगा। किसी भी जॉब से रिलेटेड अगर आप जॉब फाइंड कर रहे हैं तो उसके लिए भी काम आएगा, या फिर आप किसी भी फील्ड में अगर इसमें freight forwarding में जाना चाहते हैं तो इसमें भी आपके लिए अपना बिजनेस के लिए भी आपको काम आएगा। और अगर बुक परचेज करना चाहते हैं तो डेस्कटॉप पे जो नंबर देख रहे हैं उस पर भी आप कॉल करके उसकी बुकिंग की भी डिटेल आप ले सकते हैं। तो चलिए मैं आपको सारा कुछ मैं आपको बताता हूँ कि किस तरीके से डॉक्यूमेंटेशन वर्क होता है। तो आप ध्यान से देखिएगा, पूरी वीडियो देखिएगा, तभी आपको समझ आ पाएगा। तो देखिए मैं एक पहले डायग्राम आपके लिए बनाता हूँ जिससे आपको बिल्कुल प्रॉपरली आपको समझ आएगा कि किस तरीके से डॉक्यूमेंटेशन वर्क होता है, ठीक है। तो देखिए सबसे पहले क्या है, हम forwarder हैं, ठीक है। यहाँ पे मैं इसका forwarder का कॉलम बना देता हूँ, आप ध्यान से देखिएगा तब आपको प्रॉपरली आपको समझ आएगा, ठीक है। यह है forwarder. अभी जो डॉक्यूमेंटेशन वर्क होता है किस तरीके से होता है, पहले हमारा जो वर्क होता है वो किस तरीके से करते हैं। पहले हम लोग को रेट्स लेना होता है, ठीक है, रेट्स। इसके बाद हम लोग रेट्स किसको देते हैं, एक्सपोर्टर को, ठीक है, रेट्स किससे लेते हैं हम लोग, forwarder रेट्स लेगा सबसे पहले शिपिंग लाइन से, ठीक है। फिर उसके बाद एक्सपोर्टर को हम लोग रेट देते हैं अपना प्रॉफिट ऐड करके, और उसके बाद जब शिपमेंट एग्री हो जाती है तो उसके बाद डॉक्यूमेंटेशन जो वर्क होता है वो किस तरीके से होता है। देखिए मैं आपको ये वाला आप इतना समझ आ गया होगा आपको। इसके बाद जो डॉक्यूमेंटेशन वर्क होता है बुकिंग कंफर्म होने के बाद, ठीक है, हमने रेट्स दिया, अब क्या डॉक्यूमेंट्स वर्क होएगा, पहले हम बुकिंग सबमिट करेंगे, ठीक है, बुकिंग करेंगे कहाँ पे, शिपिंग लाइन में, ठीक है, शिपिंग लाइन में। अब इसको कैसे कर सकते हैं, कहाँ पे आपको सबमिट करनी है, ऑनलाइन या ऑफलाइन, ठीक है। अगर जिस भी शिपिंग लाइन से आप काम कर रहे हैं, चाहे वो एमएलओ शिपिंग लाइन हो या फिर इसके अलावा आपको एनबीओसीसी शिपिंग लाइन हो, तो कुछ शिपिंग लाइन के नाम नाम मैं आपको बता देता हूँ, और जो है हैपैग, जो जाने मानी लाइन है, जो रेगुलर जिससे हम लोग काम करते हैं, ठीक है, Hapag Lloyd, Emirates, double OCL, one line, COSCO, MSC, Gem line, ठीक है। तो इनके जो मोस्टली रेट्स हैं आपको ऑनलाइन मिलेंगे, ठीक है। इसके अलावा जो एनबीसीसी शिपिंग लाइन है, जैसे नॉन वेसल ऑपरेटिंग जो लाइनें होती हैं, उनका क्या है, उनके आपको ऑफलाइन रेट्स मिलेंगे, ठीक है। इन लाइनों के आपको ऑनलाइन रेट्स मिल जाते हैं, ठीक है। तो आपको अगर ये देख लेना है जो भी शिपिंग लाइन है, अगर ये लाइन है, ठीक है, तो इनके तो आपको ऑनलाइन मिलेंगे, और इसके अलावा जो भी शिपिंग लाइन है तो उनके रेट्स आपको ऑफलाइन मिलेंगे, जिनका आपको मैनुअल जो इनकी मेल आईडी उस पर मेल करके, जो सेल्स टीम है उनकी, उनको आप मेल करके रेट्स, जो रेट्स वगैरह है वो ले सकते हैं। ऑनलाइन बुकिंग भी इनकी ऑनलाइन ही सबमिट होगी, ठीक है। और अगर ऑफलाइन है, जैसे एनबीसीसी जो शिपिंग लाइन है, उनका अगर आप बुकिंग सबमिट करते हैं तो उनका जो फॉर्मेट होता है वो फिल करके, या फिर आप मेल पे भी उनको डिटेल डाल के अपने जो आपकी जो रिक्वायरमेंट है उस हिसाब से बुकिंग ले सकते हैं, ठीक है। उसके बाद जो डॉक्यूमेंटेशन वर्क होता है, डॉक्यूमेंटेशन वर्क होगा, यहाँ बुकिंग का आपको समझ आ गया। इसके बाद हमारा जो डॉक्यूमेंटेशन वर्क होता है, सबसे पहले कंटेन, जैसे बुकिंग मिला, बुकिंग के बाद हमें क्या होता है, कंटेनर पिकअप करना होता है, ठीक है। कंटेनर पिकअप किया, ये जो हम हमारे पास बुकिंग आएगी शिपिंग लाइन से, हम लोग कंटेनर पिकअप करने के लिए एक्सपोर्टर को देंगे, ठीक है, जिसे हमने रेट दिया। उसके बाद वो क्या करेगा, ट्रांसपोर्टर को देगा। उसके बाद कंटेनर पिकअप होगा। कंटेनर पिकअप होने के बाद हमारा क्या है, सबसे पहला जो वर्क होता है वो वीजीएम होता है, ठीक है, वीजीएम सबमिट होगा। अब ये कहाँ पे होगा, ये आपका होगा ओडेक्स पे या मैनुअल उसकी मतलब हम लोग उसको बना के इसको मैनुअल हम लोग उसको मेल पे दे सकते हैं, या फिर उसकी वेबसाइट्स पे अगर उसका ऑप्शन है उसकी वेबसाइट पे सबमिट करने का, ठीक है। तो सबसे पहला जो वर्क होगा कंटेनर पिकअप करने के बाद हमारा वीजीएम सबमिट करने का होता है, ठीक है। अब नेक्स्ट क्या होगा हमारा डॉक्यूमेंटेशन, चाहे आप लाइन कोई सी भी हो, आप ये देख लेना है कि वो जिस शिपिंग लाइन से हम लोग काम कर रहे हैं वो शिपिंग लाइन जो वीजीएम है ओडेक्स पे ले रही है या मैनुअल ले रही है या उसकी अपनी वेबसाइट पे ले रही है। ये आपको कब चेक करना है, जब आप कंटेनर बुक कर रहे हैं तो उसके बाद आप उनको मेल डाल के ये चीज पूछ सकते हैं, ठीक है। इसके बाद जो नेक्स्ट प्रोसेस होता है, हमें क्या करना है, शिपिंग इंस्ट्रक्शन, ठीक है। हमें अब शिपिंग इंस्ट्रक्शन सबमिट करना है, वो कैसे, या फिर उसका भी एक प्रोसेस है, या तो उसको आप ऑनलाइन करेंगे इसकी वेबसाइट्स पे, ठीक है, या फिर मैनुअल उसको बना के देंगे वर्ड फाइल पे। इनके इनसे रिलेटेड मैं सभी वीडियो बना चुका हूं कि किस तरीके से आपको ओडेक्स पे वीजीएम सबमिट करना है या फिर ऑनलाइन कैसे शिपिंग इंस्ट्रक्शन सबमिट करना है। आप चैनल पे जाएंगे तो आपको सारी वीडियोस आपको मिल जाएंगी, ठीक है। तो अब कुछ शिपिंग लाइन के क्या है, कुछ मेथड चेंज हो गए, तो आगे आने वाली वीडियोस में मैं नए मेथड के ऊपर भी वीडियो बना के दे दूंगा आपको। तो अगर इसमें भी आपको चेक कर लेना है शिपिंग लाइन जो सॉरी शिपिंग इंस्ट्रक्शन है वो ऑनलाइन ले रहे हैं या मैनुअल ले रहे हैं या फिर वेबसाइट्स पे, ठीक है। ऑनलाइन वाला सॉरी ऑनलाइन वाला तो इनकी वेबसाइट्स पे हो गया, ठीक है। तो आपको अगर ऑनलाइन सबमिट करना है, अगर शिपिंग लाइन बोलती है कि मेरे को ये शिपिंग इंस्ट्रक्शन आप ऑनलाइन दो, तो आप उनकी वेबसाइट पे लॉगिन करके रजिस्ट्रेशन करके जब आप बुकिंग लेंगे, जब आपका रजिस्ट्रेशन हो जाएगा, ठीक है, जब आप रेट्स लेंगे, उसके बाद आप ऑनलाइन अगर जब आपने बुकिंग ले ली तो आप इसको यहाँ पे जो शिपिंग इंस्ट्रक्शन है सबमिट कर सकते हैं। अगर मैनुअल है तो आपको वर्ड फाइल बना के दे देनी है। इसके बाद हमारा जो नेक्स्ट प्रोसेस होता है वो होता है हमारा शिपिंग बिल सबमिट करना, ठीक है। मैं भी आपको सिर्फ शिपिंग लाइन शिपिंग लाइन से कैसे डॉक्यूमेंटेशन वर्क होता है वो मैं आपको बता रहा हूँ, ठीक है। अब ये हो गया आपका शिपिंग इंस्ट्रक्शन। शिपिंग इंस्ट्रक्शन आपको मैंने बता दिया। अब इसके बाद शिपिंग बिल। शिपिंग बिल कहाँ पे होगा, अगर मैनुअल है तो मैनुअल, मैनुअल मतलब मेल पे आपको दे देना है, ठीक है। अगर ऑनलाइन है तो ऑनलाइन, ऑनलाइन मतलब या तो आपका ओडेक्स पे होगा या फिर एम एम डी थ्री पे होगा, ठीक है। अगर मैनुअल ले रहे हैं तो मैनुअल भी आप इनको दे सकते हैं। मैनुअल मतलब आपको मेल पे, ऑनलाइन है तो ऑनलाइन में ओडेक्स या एम एम डी थ्री, ये दो ऑप्शन है आपके पास, यहाँ पे आपको शिपिंग बिल सबमिट कर देना है। इसके बाद आपका क्या है, इसके बाद जो अगर आपका जो वर्क काम आता है वो आपका फॉर्म थर्टीन, फॉर्म थर्टीन, ठीक है। तो ये अगर ऑनलाइन है तो ऑनलाइन करना है। अगर आप इसको ऑनलाइन के लिए आपको दो ऑप्शन है, ओडेक्स या फिर सॉरी वेबसाइट, इसकी जो शिपिंग लाइन की वेबसाइट है वहाँ, और या फिर तीसरा ऑप्शन है मैनुअल, इनके सर्वेयर से मिलेगा, ठीक है। मैनुअल वाला मिलेगा इनके सर्वेयर से।
वो शिपिंग लाइन अलग अलग मतलब सभी शिपिंग लाइन का कुछ डॉक्यूमेंट्स प्रोसेस, मतलब डॉक्यूमेंट्स आपके यही सबमिट होंगे, वीजीएम होगा, शिपिंग इंस्ट्रक्शन होगा, शिपिंग बिल होगा, फिर उसके बाद आपका फॉर्म थर्टीन होगा, इसका आप इनवॉइस रिक्वेस्ट होगी, जो भी आपकी शिपमेंट जो भी जिस जो भी कंटेनर आप कर रहे हैं उससे रिलेटेड आपकी इनवॉइस आनी है, इनवॉइस क्या क्या है, इसके बाद जो फॉर्म थर्टीन के बाद आपको इनवॉइस लेनी है जब आपका कंटेनर सेल हो जाएगा। अब इसका रिक्वेस्ट कैसे डालनी है, पहला ऑप्शन है ओडेक्स, दूसरा ऑप्शन है आपको इसकी मेल डाल के आप इसकी इनवॉइस ले सकते हैं, या फिर इनकी वेबसाइट्स पे भी आपको इनका जो इनवॉइस है वो मिल जाएगी, ठीक है। इसके बाद का क्या ऑप्शन है, आपको इसकी पेमेंट करनी है, पेमेंट आप मैनुअल कर सकते हैं, ठीक है, और या फिर अभी कुछ शिपिंग लाइन ने क्या किया, अपनी वेबसाइट्स पे ही जो आपका पेमेंट्स करने का ऑप्शन है वहाँ डाल रखा है। अदरवाइज आप ऑनलाइन अपनी जो जैसे यूटीआर नंबर डाल के आप पेमेंट करते हैं एनईएफटी आईएमपीएस, तो वो करके उसके बाद इनकी मैनुअल आप इनको जो आ, मेल है उस पर आप पेमेंट डिटेल डालेंगे, आपको पेमेंट कंफर्मेशन आ जाएगा। अदरवाइज ओडेक्स पे भी कर सकते हैं पेमेंट, ठीक है, और, और सॉरी इनवॉइस रिक्वेस्ट, और उसके बाद पेमेंट भी आप ओडेक्स पे डाल सकते हैं अगर आपको इनवॉइस ओडेक्स पे आ रही है तो। वो शिपिंग लाइन के ऊपर है कि कौन सी शिपिंग लाइन, वो ये सारा चीज डिसाइड करता है कि वो शिपिंग लाइन कौन से प्लेटफॉर्म पे डॉक्यूमेंट्स है या फिर रिक्वेस्टेड है वो ले रही है, ठीक है। तो ये चीज देखनी है आपको, इनवॉइस का जो ऑप्शन है इनवॉइस रिक्वेस्ट का, इनवॉइस पाने के लिए ओडेक्स, मेल या वेबसाइट, ठीक है। इसके बाद आपको पेमेंट करनी है, पेमेंट कहाँ पे है, ओडेक्स पे भी कर सकते हैं या फिर उसको मेल पे भी आप इनको, जैसे बैंक से आपने लॉगिन करके पेमेंट किया उसके बाद इनको पेमेंट डिटेल आपको इनको मेल पे दे देनी है। अदरवाइज इनको वेबसाइट्स पे भी कुछ कुछ शिपिंग लाइन के हैं वो अवेलेबल हैं। तो मैं सिर्फ आपको ये चीज समझा रहा हूँ इसलिए कि आपको पता लग जाए कि, क्योंकि लोग कंफ्यूज थे कि हमें कौन सी शिपिंग लाइन का कैसे करना है, तो वो आपको जब बुकिंग लेंगे तब आपको उनसे एक मेल डाल के चेक कर लेना कि ये ये डॉक्यूमेंट्स आपको कहाँ चाहिए, उन शिपिंग लाइन को कहाँ पे सबमिट करते हैं, कहाँ से कलेक्ट करते हैं। तो ये सारी चीजें आपको अगर एक बार समझ आ जाएंगी तो आप किसी भी शिपिंग लाइन के साथ आप काम कर सकते हैं, आपको कोई भी दिक्कत आने वाली नहीं है। इसके बाद हमारा जो नेक्स्ट प्रोसेस होता है पेमेंट के बाद पेमेंट डिटेल डाल दी, हमारा पेमेंट कंफर्मेशन आ जाता है या मेल पे या फिर अगर ओडेक्स पे डालते हैं तो आपको तो भी आपको मेल पे कंफर्मेशन आ जाता है कि आपकी पेमेंट रिसीव हो गई है। इसके बाद हमें इसका जो बीएल है, बीएल के लिए आपको काउंटर पे जाना पड़ेगा। अगर ओरिजिनल बीएल है तो ये डॉक्यूमेंट जो भी हैं, इनके जो रिक्वायर्ड डॉक्यूमेंट्स होते हैं उनसे आप लिस्ट ले सकते हैं कि क्या क्या आपको चाहिए, ठीक है। तो दो तीन चीजें मैं आपको बताता हूँ जो उनको चाहिए होती हैं। उनको फर्स्ट प्रिंट जो शिपिंग इंस्ट्रक्शन आपको मिला है, बीएल ड्राफ्ट, शिपिंग बिल की कॉपी और उनको एक अथॉरिटी लेटर, बस ये, इसके अलावा और कोई डॉक्यूमेंट चाहिए नहीं होता। और लास्टली इनका जो पेमेंट कंफर्मेशन जो आपके पास आया है वो चाहिए होता है। तो ये सारा वर्क होता है इसका, जिस तरीके से हम लोग डॉक्यूमेंट्स वर्क करते हैं। आप चाहे कोई भी शिपिंग लाइन आ जाए तो आपको जो डरना नहीं कि आपको क्या करना पड़ेगा, सिर्फ ये आपको मैंने ऑप्शन बता दिया कि इन चीज के लिए ये ये ऑप्शन अवेलेबल है, और शिपिंग बिल के लिए ये ऑप्शन अवेलेबल है, फॉर्म थर्टीन के लिए ये ऑप्शन अवेलेबल है, इनवॉइस के लिए ये ऑप्शन अवेलेबल है, ठीक है। तो आपको डरना नहीं है, आपको स्मूथली आपको काम करना है, जिससे आपको जो ये वीडियो इसलिए मैं आपको बता रहा था कि लोग कमेंट्स आ रहे थे कि इसका इस शिपिंग लाइन का कैसे करना है, तो आपको इनके ये ऑप्शंस हैं वो मैंने आपको फुलफिल बता दिए। अब डिपेंड करता है वो शिपिंग लाइन कहाँ पे वो डॉक्यूमेंट्स ले रही है, ठीक है। तो आप ये देख सकते हैं, आपको अच्छे से समझ आएगा। तो एक कमेंट बॉक्स में मेरे को एक बता देना कि ये आपको तरीका अच्छा लगा कि आपको समझ आया कि नहीं आया, तो एक बार कमेंट बॉक्स में बता देना। अगर कोई भी क्वेरी आप मेरे को कमेंट में डाल दीजिए और आपको जल्दी जल्दी उसके ऊपर वीडियो आपको मिल जाएगी। तो वीडियो पसंद आएगी तो वीडियो को एक लाइक जरूर कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए ताकि हमारे नई नई वीडियो के अपडेट आपको सबसे पहले मिल पाए। तो इस वीडियो में इतना ही, तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।